Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Good evening everyone, कैसे हैं आप सभी। First wishing you all a very happy Republic Day. आइए आज इस रिपब्लिक डे पे कुछ प्यारी सी वोकेब्स को सीख लेते हैं, जान लेते हैं। आज के सेशन में जो हम डिस्कशन करने वाले हैं कुछ इमेज बेस्ड वोकेब्स पे डिस्कशन करेंगे और साथ ही साथ ईडियम से रिलेटेड प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे बात करने वाले हैं। So very good evening, very good evening to all of you. जितने भी एस्पिरेंट्स हमसे जुड़े हैं, जुड़ रहे हैं, जुड़ चुके हैं, सभी को प्यारा सा गुड इवनिंग। शुरुआत करते हैं आज के सेशन की फर्स्ट सेक्शन के साथ। सबसे पहला सेक्शन है हमारा vocab based on images. Images पे बेस्ड कुछ प्यारी सी वोकेब्स पे सबसे पहले हम लोग डिस्कशन कर लेते हैं। सो सभी रेडी हैं, शुरू करें? चल। So the very first one is, पहली जो वोकेब है हमारी वो है एनफेबल। अच्छा, एनफेबल को अगर हम रिलेट करें, फीबल मीन्स वैसे कमजोर होता है, एनफेबल का मतलब होता है कमजोर करना, कुछ भी ऐसा जो किसी को कमजोर कर रहा है। जैसे एक बंदा दिख रहा है आपको, ये कमजोर होके गिरता जा रहा है, ठीक है, एनफेबल से रिलेट कर सकते हैं। वैसे अल्कोहल क्या करता है, सामने वाले को एनफेबल करने का काम करता है। तो एनफेबल का मीनिंग क्या हो गया, टू मेक समवन और समथिंग वीक, मतलब कमजोर करना। कुछ ऐसे आप एनफेबल को रिलेट कर सकते हैं। I hope सभी को इस इमेज से अच्छे से क्लियर हो गई होगी ये वोकेब। आगे बढ़ जाते हैं हम लोग। अगला जो वर्ड है हमारा डायफेनस। अगर मैं डायफेनस वर्ड की बात करूं तो इसका मतलब होता है अपारदर्शी, मतलब कोई चीज इतनी ज्यादा हल्की है कि उसके आर पार देखा जा सकता है, उसको हम डायफेनस से रिलेट कर सकते हैं। So light and fine that you can almost see through it, मतलब कोई भी चीज इतनी ज्यादा हल्की है, लाइट है कि आप, अ, एक साइड से दूसरी साइड देख सकते हैं, मतलब डायफेनस को हम पारदर्शी से रिलेट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वन, अगला जो हमारा वर्ड है वो है डेरिलिक्ट। डेरिलिक्ट को हिंदी में कहते हैं परित्यक्त। परित्यक्त मतलब ऐसी चीज जो अब यूज में नहीं है, <clears throat> ऐसी कोई भी चीज जो अब यूज में नहीं है उसको हम डेरिलिक्ट से रिलेट कर सकते हैं। जैसे कुछ पुरानी पुरानी सी चीजें होती हैं हमारी जिनको हम बाद में यूज नहीं कर रहे होते, ठीक है, पड़ी रहती हैं एक कॉर्नर में घर के, तो वो क्या हो गई, डेरिलिक्ट हो गई। आपकी पुरानी सी साइकिल हो सकती है कोई जो घर में साइड में अब पड़ी हुई है, जो आप यूज नहीं करते, तो वो क्या है, डेरिलिक्ट है, परित्यक्त है। सो नॉट यूज्ड और cared for and in bad condition, कुछ भी ऐसा जिसको यूज नहीं किया जा रहा है, अब केयर भी नहीं हो रही जब यूज नहीं किया जा रहा है और बैड कंडीशन में, उसको हम आप डेरिलिक्ट से रिलेट कर सकते हैं। नेक्स्ट वन, अगला जो हमारा वर्ड है वो है ब्रॉल। ब्रॉल का मीनिंग होता है झगड़ा करना।
झगड़ा करना, बहुत ही ज़्यादा वायलेंस की जो कंडीशन है उसको हम ब्रॉल से रिलेट कर सकते हैं। अगर मैं डेफिनेशन की बात करूं तो a noisy and violent fight involving a group of people usually in a public place. Public place में जो भी झगड़ा हो रहा है, मारपीट हो रही है, उसको भी हम ब्रॉल से रिलेट कर सकते हैं। तो झगड़ा या लड़ाई, कुछ ऐसे आप इसको रिलेट कर सकते हैं इस पर्टिकुलर वर्ड को, that is known as brawl. I hope सभी को समझ आ गया होगा ये वर्ड अच्छे से। आगे बढ़ जाते हैं अगले वर्ड पे। अगला वर्ड है हमारा बैडलम। बैडलम का मतलब होता है हंगामा। जैसे ये हंगामा चल रहा है ना, उसको हम रिलेट कर सकते हैं बैडलम से, ठीक है। तो जो भी शोर शराबा है, हंगामा है, उसको हम रिलेट कर सकते हैं बैडलम से। A scene full of noise and confusion, कोई भी ऐसा सीन बना हुआ है जो बहुत ही ज़्यादा आवाज़ है, कंफ्यूजन की स्टेट है, उसको हम बैडलम से रिलेट कर सकते हैं। सो, अगर हम बात करें he is causing bedlam at the hotel, मतलब उसने होटल में क्या हंगामा कर रखा है, बिल्कुल कुछ ऐसे आप रिलेट कर सकते हैं इसको, ठीक है। नेक्स्ट वन एडजज। एडजज बहुत ही प्यारा वर्ड है और एडजज का मतलब होता है निर्णय लेना। निर्णय लेने से ही रिलेट कर सकता है एडजज। तो एडजज को हम जज से आसानी से याद कर सकते हैं। To make a decision about someone और something based on the facts that are available, कुछ ऐसे आप रिलेट कर सकते हैं इसको। सो एडजज मीन्स क्या हो गया, निर्णय लेना, डिसीजन लेना, कुछ ऐसा जो भी फैक्ट है उस बेस पे डिसीजन लेना। आगे अगर हम बढ़ें, idioms and phrases previous year questions. अब हम इडियम्स एंड फ्रेजेस से रिलेटेड प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे बात करने वाले हैं, ठीक है। तो सभी रेडी हैं? सभी रेडी हैं? शुरू करें। इडियम्स एंड फ्रेजेस से रिलेटेड कुछ धमाकेदार से प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, यस और नो? एक बार सेशन को फटाफट क्या कर देना है आप सभी को, लाइक और शेयर कर देना है। सेशन को फटाफट लाइक और शेयर कर देना है, ज्यादा से ज्यादा एस्पिरेंट्स तक सेशन को फैला देना है, पहुंचा देना है। जो क्वेश्चंस आप अभी करने वाले हैं ये सारे के सारे एग्जाम में कहीं ना कहीं आपको मिलने वाले हैं, सभी छपने वाले क्वेश्चंस हैं एग्जाम में, याद रखिएगा, ठीक है। तो कॉपी और पेन निकाल लीजिए और तैयार हो जाइए कुछ धमाकेदार से क्वेश्चंस के लिए। चल, पहला क्वेश्चन आपके सामने है इडियम से, pull yourself together. Pull yourself together, इस इडियम का मीनिंग क्या हो सकता है? Pull yourself together, to go to sleep, calm down, try to understand और do a good job. क्या होना चाहिए हमारा आंसर? फटाफट देखो और पिक करो, फटाफट देखो और पिक करो अपना आंसर। <clears throat> देखो, इडियम्स को उसकी मीनिंग से ही रिलेट करना आसान होता है। इडियम मतलब मुहावरे हो गया, जैसे हिंदी के मुहावरे होते हैं।
वर्ड से रिलेट करना मुश्किल होता है इडियम्स को, एक बार मीनिंग क्लियर होती है उससे आसानी से रिलेट कर सकते हैं। तो जो भी एस्पिरेंट्स हमारे सेकेंड पार्ट पिक कर रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। Pull oneself together, pull yourself, himself, themselves, कुछ भी ऐसे हम रिलेट कर सकते हैं। पुल वन सेल्फ टुगेदर, कुछ अगर हम ऐसा इडियम लेते हैं तो इसका मतलब होता है शांत होना, काम डाउन होना, ठीक है। सो बाकी के ऑप्शंस हमारे एलिमिनेट हो गए। Go to sleep, try to understand और डू अ गुड जॉब, ये सारे के सारे गलत हो गए। नेक्स्ट वन, अगला, costs an arm and a leg. अच्छा, किसी चीज की जो कॉस्ट है वो क्या है, एक आर्म और एक लेग के बराबर है, मतलब व्हाट? फटाफट देखो और पिक करो अपना answer. If something costs an arm and a leg means what, कैसे रिलेट करोगे? ओके, टाइम अप हो चुका है। इजी टू ऑब्टेन मतलब जिसे प्राप्त करना आसान हो, गलत हो जाएगा। अब किसी चीज की अगर कॉस्ट ही है an arm and a leg, means कोई भी चीज जो बहुत ही ज्यादा एक्सपेंसिव है, बहुत ही ज्यादा महँगी है। जैसे आप होटल्स में जाते हैं, 5 स्टार होटल्स में, तो वहां पे क्या रहता है कि जो छोटी-छोटी चीजें होती हैं उनकी कॉस्ट भी बहुत ज्यादा होती है। आप एक कॉफी मंगवाते हैं और उसकी कॉस्ट ही आपको 740 पड़ रही है, 740 की एक कॉफी, ठीक है। So that coffee costs an arm and a leg. Logic समझ रहे हो ना मेरी बात का, मैं क्या कह रहा हूँ, ठीक है। कोई भी चीज जो उसकी वैल्यू है उससे कहीं ज्यादा उसकी कीमत का हो, ठीक है, ऐसे आप रिलेट कर सकते हैं। Rarely available, nothing to lose, कोई चांस नहीं है। आंसर जाएगा हमारा फोर्थ पार्ट। सो जो भी फोर्थ पार्ट पिक कर रहे हैं उन सभी का लग चुका है सिक्सर। वेरी गुड एवरीवन। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। We now have an ex minister in the running from our constituency for the post of member of parliament. अब देखो इन द रनिंग का आपको मीनिंग बताना है। अब कोई एक्स मिनिस्टर है जो हमारी कॉन्स्टिट्यूएंसी से क्या कर रहे हैं, लड़ रहे हैं चुनाव, कुछ ऐसे रिलेट, रिलेट कर सकते हैं हम इस स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग अगर देखें तो। फटाफट देखो और पिक करो अपना आंसर। बिल्कुल हलवा सा स्ट्रक्चर, वेरी गुड। अच्छा, इन द रनिंग को अगर हम रिलेट करें, इसका मतलब होता है कंटेस्टिंग अ सीट, मतलब चुनाव लड़ने के सेंस में किसी पर्टिकुलर सीट पे, कुछ ऐसे आप रिलेट कर सकते हैं। टीचिंग योगा, Giving speeches, jogging every day, कोई चांस नहीं है। कॉन्स्टिट्यूएंसी से क्या करेगा बंदा, क्या करेगा, चुनाव लड़ेगा, सीधी सी बात है। तो आंसर फर्स्ट पार्ट जाएगा और जो भी फर्स्ट पार्ट पिक कर रहे हैं नो डाउट सभी का सिक्सर लग चुका है। आगे बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। Run around in circles, run around in circles. देखिए फटाफट और पिक करिए अपना answer. Run around in circles means what, कैसे रिलेट करोगे इसे? बिल्कुल हलवा सा स्ट्रक्चर है, स्पीड में देखो और पिक करो अपना answer. Run around in circles, okay, run around in circles, इस पर्टिकुलर इडियोमेटिक एक्सप्रेशन का मीनिंग होता है to keep doing something without achieving much. मतलब कुछ काम कर रहा है बंदा, कर रहा है, कर रहा है, लेकिन उसको रिजल्ट नहीं मिल रहा, फिर भी करता जा रहा है, करता जा रहा है, करता जा रहा है। मीन्स कोई बंदा कोई मिस्टेक बार बार रिपीट कर रहा है, <clears throat> बार बार रिपीट कर रहा है। जैसे किसी का इंग्लिश वीक है और वो इंग्लिश को ही कम टाइम दे रहा है, अगली बार फिर तैयारी करेंगे, फिर ये करेंगे, वो करेंगे, मोटिवेशनल स्पीचेस सुन ली हैं बहुत सारी, और फिर वही काम कर रहा है, इंग्लिश को ही कम टाइम दे रहा है। समझ रहे हो मेरी बात मैं क्या कह रहा हूँ? He is just running around in circles. वो सेम मिस्टेक रिपीट करके उसको वो चीज अचीव नहीं कर पा रहा जो उसे चाहिए, ठीक है, क्योंकि वो कमजोरियों से भाग रहा है अपनी। This is called to keep doing something without achieving much. This would be the correct structure. आपका जो एक्चुअल आंसर जाएगा that would be fourth part. Answer आपके सामने आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है bed of roses. Bed of roses को आप कैसे रिलेट कर सकते हैं? देखिए फटाफट, बेड ऑफ रोजेस का मीनिंग क्या होता है और कैसे इसे रिलेट कर सकते हैं। फटाफट देखो और पिक कर दो अपना आंसर। 20 सेकेंड का क्वेश्चन है। Bed of roses, qualifying SSC exam is not a bed of roses. हाँ, सो ओके। अच्छा, अगर मैं बेड ऑफ रोजेस की बात करूं तो इसका मतलब होता है एन एंजॉयबल स्टेट, या इजी टास्क से भी हम इसको रिलेट करते हैं। बहुत ही आसान काम भी बेड ऑफ रोजेस होता है, या फिर एंजॉयबल स्टेट को हमने रिलेट कर दिया बेड ऑफ रोजेस से। डिफिकल्ट सिचुएशन इसका अपोजिट हो जाएगा। इसके लिए एक ईडियम दे दो जरा, a hard nut to crack, a hard nut to crack difficult situation के लिए हो जाएगा। अ, अन एन अनफॉरगेटेबल मोमेंट मतलब ऐसी मोमेंट जो भुलाई नहीं जा सकती। A state of perplexity, perplexity means क्या होता है? घबराहट। घबराहट की जो स्थिति है उसको हम बोल सकते हैं अ स्टेट ऑफ परप्लेक्सिटी। सो हमारा जो एक्चुअल आंसर जाएगा that would be third part, और जो भी थर्ड पार्ट पिक कर रहे हैं सभी का लग चुका है सिक्सर। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Unless you are above board in your dealings you will not able to win the trust of your clients. जब तक आप अपनी डीलिंग्स में अबव बोर्ड नहीं होते, अब अबव बोर्ड का आपको मीनिंग बताना है, you will not be able to win the trust of your clients, तब तक आप अपने क्लाइंट्स का ट्रस्ट नहीं जीत पाएंगे, कुछ ऐसा कह रहा है। फटाफट देखो और पिक करो अपना answer. Above board means what? बिल्कुल हलवा सा स्ट्रक्चर है। स्पीड, स्पीड में पिक कर दो सभी आंसर अपना अपना। फाइव सेकेंड का क्वेश्चन है। स्टेटमेंट को देख के समझ आ रहा है ना? तो स्टेटमेंट को देख के हमें समझ आ रहा है कि अबव बोर्ड का मतलब क्या होगा, ऑनेस्ट एंड फ्रैंक। जब तक आप अपने डीलिंग्स में ऑनेस्ट और फ्रैंक नहीं होंगे तब तक क्लाइंट आप पे ट्रस्ट नहीं करेगा, कुछ ऐसा। Smart and deceptive, bold and reckless, कोई चांस नहीं है। रेकलेस मीन्स वैसे भी <coughs> सॉरी लापरवाह होता है। एक्सेप्शनली टैलेंटेड, कोई चांस नहीं है। आंसर जाएगा सेकेंड पार्ट। अगला, the thieves made off with all the cash and jewellery in the house. अब यहाँ पे मेड ऑफ का आपको मीनिंग बताना है। एक बार स्टेटमेंट को पढ़ लो और पिक कर दो अपना answer. Your time starts now. बिल्कुल हलवा सा स्ट्रक्चर है। स्पीड में देखो और पिक करो अपना answer. Very good everyone. So thieves ने क्या किया, सारा ज्वेलरी और पैसा घर से लेके मेड ऑफ हो गए। अल्टीमेटली तो भाग गए ना, हाँ, तो मतलब रन अवे। आंसर जाएगा हमारा सेकंड पार्ट। स्क्वेंडर वर्ड बहुत ही प्यारा है। स्क्वेंडर का मतलब होता है गवा देना। जो भी आपके पास था आपने गवा दिया। जैसे टाइम गवा देते हैं हम लोग मूवी देख देख के, वेब सीरीज देख देख के, ठीक है। फिर कहते हैं मेरा क्यों नहीं हो रहा। अपने आप से पूछो कभी क्यों नहीं हो रहा और क्या नहीं हो रहा, समझ गया ना। तो स्क्वेंडर का मतलब गवा देना, जो आपके पास था उसको आपने गवा दिया, ठीक है। और बहुत सारी चीजें हो सकती, कुछ भी हो सकता है, टाइम ही नहीं, कुछ भी जो आपके पास है वो आपने गवा दिया, that is स्क्वेंडर, ठीक है। डिस्कवर, ट्रांसफर, कोई लॉजिक ही नहीं बन रहा, आंसर जाएगा सेकेंड पार्ट। नेक्स्ट वन, अगला question, my brother has decided to settle in Mumbai for good. For good का मीनिंग आपको बताना है। मेरे ब्रदर ने डिसाइड किया मुंबई में सेटल होने का फॉर गुड। क्या हो सकता है फॉर गुड का मीनिंग? जल्दी से पिक करो आंसर। Very good.
देखो एक्चुअल में फॉर गुड का मतलब होता है फॉर एवर। फॉर गुड का मतलब होता है फॉर एवर। ज़्यादातर लोग सोचेंगे फॉर गुड का मतलब तो अच्छे के लिए होगा ना, फॉर बेटर इनकम होगा, फॉर न्यू अपॉर्चुनिटीज होगा। यही आंसर सभी ने पिक किए थे एग्जाम में जो गलत हो गए, क्योंकि फॉर गुड का मतलब होता है फॉर एवर। हमेशा याद रखो इडियम को उसके मीनिंग से याद करने की कोशिश करो, अब ये दिमाग में रहेगा। डन। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पे। The aged man preferred to die in harness than lead a rusted life. मतलब एज्ड मैन जो था, मतलब बुजुर्ग जो इंसान था, उसने पसंद किया क्या? डाई इन हार्नेस। अब डाई इन हार्नेस का ये आपको मीनिंग बताना है। Then lead a rusted life. फटाफट देखो और पिक करो अपना आंसर। रस्टेड मतलब जंग लगी हुई लाइफ, मतलब कमजोरी भरी हुई लाइफ, दूसरों पे डिपेंडेंसी वाली लाइफ ही तो रस्टेड लाइफ है ना। हाँ, वेरी गुड। सो अब die in harness, harness means वैसे कवच होता है, और डाई इन हार्नेस का मतलब होता है to continue occupation till death, मतलब एक्सपायर होने तक काम में ही लगे रहना, काम करते ही करते एक्सपायर होना, ठीक है। कुछ ऐसे आप डिनोट कर सकते हैं। परपेचुअल स्लेवरी का मतलब होता है जो लगातार गुलामी है ना, उसको हम परपेचुअल स्लेवरी से रिलेट कर सकते हैं। To keep one's belonging safe, कोई चांस नहीं है। टू की, uh, to lead life of comfort, कोई चांस नहीं है। आंसर जाएगा थर्ड पार्ट। अच्छा, आगे बढ़ जाते हैं हम लोग। To be thrown in at deep end, to be thrown in at the deep end. फटाफट देखो और पिक करो अपना आंसर। वेरी गुड, सभी का सिक्सर लगने वाला है इस बार, क्या लगता है? Okay, to be thrown in at the deep end का एक्चुअल मीनिंग होता है learn to do the difficult things too soon. Learn to do the difficult things too soon. जल्दी जल्दी डिफिकल्ट चीज़ों को, कठिन चीज़ों को सीख लेना, ठीक है। सो आपका जो एक्चुअल आंसर जाएगा that would be first part. Need to do one thing at a time, कोई चांस नहीं है। Unable to do the given work, कोई चांस नहीं है। Try to do too many things at same time, कोई चांस नहीं है। तो आपका जो एक्चुअल आंसर जाएगा that would be first part, अब आप सभी बताएंगे कि आपका आउट ऑफ टेन स्कोर क्या है, टेन क्वेश्चंस में आपका स्कोर क्या है, ठीक है। सो जो भी फाइव के ऊपर कर रहे हैं बिल्कुल बहुत अच्छा स्कोर जा रहा है, फाइव के नीचे वालों का भी अच्छा है। बस ये है कि अब ये ईडियम जब एग्जाम में आए तो आप अच्छे से करेंगे, ये चीज़ याद रखेंगे। सो होमवर्क देता हूं मैं आपको, अ डार्क हॉर्स, इस ईडियम का आपको करेक्ट मीनिंग बताना है क्या होता है, ठीक है। डार्क हॉर्स का एक्चुअल मीनिंग क्या होता है ये आपको बताना है। स्क्रीनशॉट ले लो, कमेंट बॉक्स में सभी का आंसर आना चाहिए। सो आज का सेशन यहीं पे होता है कंप्लीट। आई होप सभी को सेशन में मजा आया होगा। सो दिल कहे तो एक लाइक कर देना, कमेंट करिए, अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करिए। कैसा लगा आप सभी को सेशन ज़रूर बताइएगा। शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर देंगे और बेल आइकन प्रेस कर देंगे। मैं मिलता हूं आपसे कल शाम को सेवन थर्टी पे, सेवन थर्टी मतलब इसी टाइम पे सेवन थर्टी पी एम पे कुछ धमाकेदार से एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस और कुछ प्यारे से ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट्स के साथ। साथ ही साथ थ्री फिफ्टीन पे भी आपसे मुलाकात होगी, थ्री फोर्टी फाइव पे सॉरी आपसे मुलाकात होगी एसएससी एमटीएस की क्लास में, जहां पे हम लोग कुछ और एड ऑन क्वेश्चंस और कॉन्सेप्ट्स को सीखेंगे। तो कल की दो क्लासेस हैं इंग्लिश की, याद रखिए। एसएससी से रिलेटेड थ्री फोर्टी फाइव पे एसएससी एमटीएस से रिलेटेड सेशन होगा, सेवन थर्टी पे एसएससी सीएचएसएल से रिलेटेड सेशन होगा और ये दोनों ही सेशन अपकमिंग एमटीएस और सीएचएसएल एवं सीजीएल एग्जाम के लिए भी काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाले हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Till then take care, thank you.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.